iOS 17.1 Top Hidden Features and Very Useful Things तो दोस्तों यहाँ पे हम सभी ने iOS 17.1 Update को तो डाउनलोड और इंस्टोल करी लिया होगा इस वीडियो में आप सभी जानोगे कुछ important features जो कि आप डेली रुटीन में यूस कर सकते हैं वीडियो काफी helpful है छोटी भी है चलो शुरू करते हैं But before starting this video I would like to say one thing that please guys make sure you have to subscribe our channel and hit the bell icon so that whenever I will upload any useful video you will get instantly the notifications of my video तो आपको क्या करना है सबसे पहले यहाँ पर आपको एक देखने को मिलती है features जो कि है यहाँ पर press and hold करके रखते हैं For example, Customizations पर जाएंगे then आपको यहाँ पर इस तरीके से क्लिक करना है यहाँ पर अगर आप कोई साभी wallpaper यूज करते हैं Like इस तरीके से करते हैं then आपको यहाँ पर एक Extend Wallpaper की option मिल जाती है इसके उपर आप जैसे tap on करेंगे तो आपका wallpaper कुछ इस तरीके से For example आपने zoom कर दिया है या फिर काफी zoom out कर दिया है तो इस तरीके से आपको यहाँ पर Extend पर क्लिक करते हैं यह प्रॉपल साइस में आ जाता है आपको यहाँ पर Done पर क्लिक करना और यह जो है आपका यूज हो जाएगा यदि बात करें next feature तो वो भी आपको wallpapers में ही देखने को मिलती है just simply press and hold then click on this plus icon अब आपको यहाँ पर Photoshop में albums को आड़ करने की features मिल जाती है Photoshop is processing then आपको यहाँ पर क्या करना है choose photos manually यहाँ पर choose album पर click करेंगे तो यदि आपने कोई album बनाई है तो यहाँ पर उसको आप add कर सकते हैं जैसे आप add करेंगे तो वो यहाँ पर आपके wallpapers में album भी आप show कर देगी तो यह भी काफी मज़ेदार चीज है अगर आप इसको यूज करना चाहते हैं यहाँ पर आपको depth effect भी मिल जाती है इस तरीके से अगर आपने आपे albums पनाई है तो उनको आप add करके use कर सकते हैं यह भी काफी चीज अच्छी है अगर यहाँ पर आप albums में जाएंगे वह है कि आप सभी जाएंगे अगर आप अपने iPhone की settings के उपर आपको tap on करना journals पर यहाँ पर आपको airdrop मिल जाती है आप इसको use seller data को on कर दे तो जैसे for example आप कोई भी यहाँ पर use करते हैं चीजे and like airdrop का use करते हैं अगर अगर यह distance आजाता है तो यह भी जो है अब आपके अपके अपने बैटनी हो जाएगी वहाँ फाइल नहीं होगी शेरिंग कंटीनी रहेगी तो यह भी आप इसको most the use 296 में 1 जाए और कर बात करें दोस्तों यहाँ पे काफी सारी चीजे छोड़ी ओट कर दीगें यह जो में चीजые है मैंने आपके से अई से करती है वो है कि कर देती कि आपका phone जो है आपके face से काफी नजदीक है आपनी कहलने की eyes से काफी close है तो आप इसको थोड़ा distance में रखें तो यह आपकी eyes के लिए काफी better चीज़ है आप इसको use करें मैं इसको use करता हूँ क्योंकि मैं खुद गलती कर रहा था मैं जब आपनी videos को edit करता हूँ क कि आपको music में भी काफी चीज़े मिल जाती है बट मेरे को जितनी यह मिली वही मैंने आपके शेयर कर दी है तो आज किस वीडियो में दोस्तों इतना ही मिलते नेक्स वीडियो में thank you so much guys